Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस ज़रूर कर लें ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। करवा चौथ के लेके बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत सारे क्यूरीज आ रहे हैं, तो मैं सोची क्यों ना फाइनली एक वीडियो बना ही दिया जाए आप लोगों के लिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये था, जो पहली बार व्रत कर रही हैं वो इस साल कर सकती हैं या नहीं कर सकती हैं। तो अगर आप पहली बार करवा चौथ उठा रही हैं तो इस बार बहुत ही अच्छा मुहूर्त है और आप इस साल उठा सकती हैं, अगले साल आप नहीं उठा सकती क्योंकि दो मास लगने वाला है, तो दो मास में कोई भी शुभ काम नहीं किया जाता है, पहली बार कोई भी व्रत नहीं उठाया जाता है। तो ये जो डॉट थी वो क्लियर हो गया होगा। और दूसरा है, जी हाँ, साड़ी को लेकर, कपड़ों के लेकर, तो बहुत सारे लोग नए कपड़े खरीदते हैं, बहुत सारे लोग जो हैं अपने शादी के जोड़े से करते हैं। अगर आप पहली बार कर रही हैं तो अपने शादी के जोड़ा से कर सकती हैं। कोई भी पर्व अगर सुहाग का हो और उसमें अगर आप अपने शादी का जोड़ा से करती हैं तो बहुत ही अच्छा होता है। तो ये भी डाउट आप लोगों का क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अब मैं आप लोगों को पूजा का विधि बताती हूँ। और जी हाँ, सुबह में क्या करना चाहिए वो भी मैं बताऊंगी, सामग्री भी बताऊंगी, तो बने रहिए।
karwa Chauth 2022 का शुभ मुहूर्त। करवा चौथ पर अमृतकाल शाम चार बजकर आठ मिनट से शाम पाँच बजकर पचास मिनट तक रहेगा। इसके बाद अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर इक्कीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सात मिनट तक रहेगा। करवा चौथ व्रत की सामग्री लिस्ट। इस व्रत में सुहाग की सभी निशानियां लगती हैं, जैसे चंदन, सिंदूर, मेहंदी, महावर, कंघा, बिंदी, चूड़ी, चुनरी, बिछुआ, मिट्टी का टूटीदार करवा व ढक्कन, शहद, अगरबत्ती, पुष्प, कच्चा दूध, शक्कर, शुद्ध घी, दही, मिठाई, गंगाजल, अक्षत, दीपक, रुई, कपूर, गेहूं, शक्कर का बूढ़ा, हल्दी, जल का लोटा, गौरी बनाने के लिए पीली मिट्टी, लकड़ी लकड़ी का आसन, चलनी, आठ पूड़ियों का अठवारी, हलवा, दक्षिणा के लिए पैसा आदि। इन चीज़ों में से कुछ चीज़ें व्रत के लिए, कुछ चीज़ें पूजन के लिए लगती हैं। तो अभी मैं बताई करवा चौथ पूजा का लिस्ट। जी हाँ, की लिस्ट में आपको क्या-क्या लगेगा जो आप पहली बार कर रहे हैं, तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए क्योंकि इसमें करवा चौथ सामग्री लिस्ट में आप लोगों को बता दी। अब मैं विधि बताऊँ।
karwa Chauth पूजा विधि।
सुबह जल्दी उठकर स्नान कर ले। स्नान करने के बाद मंदिर की साफ सफाई करके दीपक जलाएं। देवी देवताओं की पूजा अर्चना करें। निर्जला व्रत का संकल्प ले। इस पावन दिन शिव परिवार की पूजा अर्चना की जाती है। सबसे पहले भगवान गणेश की पूजा करें। किसी भी शुभ कार्य से पहले भगवान गणेश की पूजा की जाती है। माता पार्वती, भगवान शिव और भगवान कार्तिकेय की पूजा करें। करवा चौथ के व्रत में चंद्रमा की पूजा की जाती है। चंद्र दर्शन के बाद पति को छलनी से देखे। इसके बाद पति द्वारा पत्नी को पानी पिलाकर व्रत तोड़ा जाता है। करवा चौथ की पूजा सामग्री। चौथ माता और शिव परिवार की पूजा के लिए थाली में अबीर, गुलाल, कुमकुम, हल्दी, मेहंदी, कलावा, जनेऊ, जोड़ा, फूल, चावल, चंदन, इत्र, घी का दीपक, अगरबत्ती, नारियल और मिठाई होनी चाहिए। चंद्रमा की पूजा के लिए थाली में छलनी, अर्घ देने के लिए करवे में जल और व्रत खोलने के लिए पानी एवं मिठाई होनी चाहिए। कुछ जगह पर स्थानीय परंपराओं के मुताबिक खील से भरे करवे रखे जाते हैं। मीठी मट्टी की भी महत्व बताया जाता है। साथ ही सुहाग से जुड़ी सामग्री जैसे कि बिंदी, सिंदूर, चूड़ियाँ होती हैं। सास या घर में मौजूद कोई बुजुर्ग महिला हो तो उनके लिए कपड़े भी रखे जाते हैं। करवा माता की पूजा और कथा पढ़ने के बाद ये सारी चीज़ें अपने सास या घर की बुजुर्ग विवाहित महिलाओं को दे दी जाती है। तो कैसा लगा आप सभी को हमारा ये पूजा विधि, karwa Chauth पूजा vidhi? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। मेरी वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.